नमस्कार उत्तराखंड, आई होप सो आप सभी लोग इंजॉय कर रहे होंगे और बहुत अच्छी तरीके से हमारे एक्सपर्ट टीचर्स के साथ सीख रहे होंगे। मेरा नाम है विनोद चंद्र तिवारी और मैं जो कोर्स Uttrakhand police, पटवारी, सब इंस्पेक्टर जिसे आप दरोगा कहते हैं और उत्तराखंड के सभी वनडे एग्जाम का एक क्रांतिकारी कोर्स, जैसा कि ना भूतो ना भविष्यति, मैंने पहले ही कहा है, ऐसा कोर्स ना उत्तराखंड के इतिहास में पहले हुआ था ना भविष्य में होगा। और हमारा टारगेट है कि पुलिस और दरोगा में 100 प्लस सिलेक्शन देना। तो इन 100 प्लस सिलेक्शन की जो लिस्ट बन रही है, अगर आप भी अपने सपनों की उड़ान लेना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि बेरोजगारी को ख़त्म करके बाजीराव सिंघम बनना है, चुलबुल पांडे की तरह दबंग बन के वर्दी पहननी है, तो जुड़ जाइए हमारे इस कोर्स के साथ। मैं यहाँ पर आपको जीएस पढ़ाता हूँ, इसी के साथ हिमांशु सर उत्तराखंड और Hindi, Pradeep sir current affair mathematics और Pandey sir other miscellaneous subject पढ़ाते हैं। तो योग्य लोगों की एक धांसू टीम जो आपको आपकी मंजिल दिलाएगी। आज ही ज्वाइन करें हमारा ऐसा कोर्स जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। व्हाट्सएप ग्रुप में एक हज़ार रुपये में पूरा कोर्स आपका आ जाएगा, तो देर मत कीजिए। और मैं कौन हूँ, मैं क्या करता हूँ, मेरे बारे में नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिला हुआ है। तो आइए आज मैं आपको भारत का इतिहास, इंडियन हिस्ट्री पढ़ाऊंगा और इंडियन हिस्ट्री में मैं सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ाऊंगा आधुनिक भारत के, जो आधुनिक भारत के most important top most question हैं और उसकी थियरी क्या है। वीडियो में आप पूरा बने रहिए ताकि आपको जो आधुनिक भारत का कॉन्सेप्ट है क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो आइए मेरे साथियों शुरुआत करें। देखिए साथियों, सबसे पहला, भारत में आपको पता होगा कि 1600 ईस्वी के आसपास अंग्रेज आए थे। मैं जब आपको इंडियन पॉलिटी पिछले वीडियो में पढ़ा रहा था तो मैंने वहां पर ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करी थी। बहरहाल प्लासी का युद्ध हो गया 1757 और बक्सर का युद्ध हो गया 1764, ठीक है। तो ये जब दो युद्ध अंग्रेज जीत गए तो इसके बाद बंगाल की जो पावर थी, बंगाल की जो पावर थी वो किसके हाथ में आ गई? अंग्रेजों के हाथ में आ गई। ये बात आपको पता होगा कि उस समय का जो बंगाल था, Bengal was the most richest. देखिए बंगाल जो था सबसे ज्यादा धनी प्रदेश था उस समय के पूरे देश में। और उस समय का बंगाल क्या-क्या हुआ करता था, यानी जो उस समय का बंगाल था, आज का कौन-कौन सा प्रदेश उसमें शामिल था। मैं क्या कह रहा हूं गौर से समझिए, जो उस समय का बंगाल था उसमें आज का कौन-कौन सा प्रदेश था। देखिए आज का जो बांग्लादेश जिसे आप जानते हैं, इसके अलावा आज का पश्चिम बंगाल जिसे आप जानते हैं, बिहार और उड़ीसा, यानी आज जो इतना है उस समय आप कह सकते हैं कि पूरे पश्चिम बंगाल में शामिल था। ठीक है, अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक और हेडलाइंस को मैं देखते हैं। 1701 में क्या होता है कि औरंगजेब ने मुर्शिद कुली खां को, ये नाम बार बार आएगा, इस नाम को अपने आप भेजे में सेट कर लीजिए कि मुर्शिद कुली खां कौन था, ये बार बार आएगा। तो मुर्शिद कुली खां को बंगाल का सूबेदार बनाया। कई बार आता है कि बंगाल का वास्तुकार किसे कहते हैं, आधुनिक बंगाल का निर्माता किसे कहते हैं, कौन बंग, आधुनिक बंगाल का संस्थापक था, तो कौन था, मुर्शिद कुली खान। ठीक है, तो मुर्शिद कुली खान ने खुद को बंगाल का इंडिपेंडेंट शासक घोषित कर दिया। हालांकि उसे औरंगजेब ने क्या बनाया था, बंगाल का सूबेदार बनाया था। लेकिन जैसे ही औरंगजेब बेचारे की मृत्यु हुई तो उसने कहा कि अब मैं मुगलों के अंतर्गत नहीं हूँ, मुगलों के अधीन नहीं हूँ और मैं क्या हूँ, इंडिपेंडेंट हूँ। तो बंगाल का पहला स्वतंत्र शासक कौन बना, मुर्शिद कुली खान। ये नाम आप अपने भेजे में सेट कर लो क्योंकि बंगाल पे इसके क्वेश्चन आने की बहुत ज्यादा संभावना रहती है। अब एक क्वेश्चन और यहाँ पर बनता है कि जो मुर्शिद कुली खान साहब गद्दी पे बैठ गए, बिल्कुल जम गए आकर के, तो बंगाल की राजधानी पे इन्होंने चेंज किया। देखिए बंगाल की राजधानी पहले कहाँ हुआ करती थी, ढाका। क्वेश्चन आता है बंगाल की प्राचीन राजधानी कहाँ थी, ढाका। और इसने हटा के कहाँ पे चेंज कर दी, मुर्शिदाबाद। ये पॉइंट आता है। ठीक है, क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि बंगाल की राजधानी ढाका से हटा करके मुर्शिदाबाद कौन लेकर के गया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन यहाँ पे बना। इसके बाद मुर्शिद कुली खान ने बंगाल में भू राजस्व का सुधार किया और भू राजस्व प्रणाली स्थापित की थी। ठीक है, अब इसके अलावा उसने एक कुलीन वर्ग का गठन भी किया, साथ ही इजारेदारी प्रथा को बढ़ावा दिया। ठीक है, ये बातें पूरी आती हैं, आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि बंगाल में मुर्शिद कुली खान ने किस तरीके से बंगाल को समृद्ध बनाया, तो आप वहां पे लिख सकते हैं कि मुर्शिद कुली खान ने क्या किया, कृषि संबंधी बहुत ज्यादा क्या किए, सुधार किए। अब ये कृषि संबंधी जो बहुत ज्यादा सुधार था, कई बार आप लोगों से पूछा जाएगा, एक वर्ड आप लिख लीजिए, तकावी ऋण। तकावी ऋण, जैसा आज का किसान क्रेडिट कार्ड होता है, आपने सुना होगा, किसान क्रेडिट कार्ड का नाम सुना होगा कि एडवांस में खेती करने के लिए किसानों को लोन दे देना, ठीक है, उसे कहते थे तकावी ऋण। उस तकावी ऋण को भी स्टार्ट कराने का काम किसने किया, मुर्शिद कुली खान ने। लिखते रहिए, हाँ, ये तो जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है इसे नोट करते रहिए, साथ साथ में जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ बिल्कुल कॉपी पेन पकड़ करके कॉपी में उसको लिखना भी आप लोग लगातार स्टार्ट करते रहिए। इसके बाद आता था इजारेदारी प्रथा।
इजारेदारी प्रथा क्या होता है कि जो लैंड रेवेन्यू होता है, लैंड रेवेन्यू मतलब खेती से लिया जाने वाला जो कर होता है उसको वसूल करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? बिचौलियों का इस्तेमाल किया जाता है। यानी किसी बिचौलिए के माध्यम से खेती का टैक्स कलेक्ट करना, उस सिस्टम को क्या कहते हैं? इजारेदारी प्रथा। यहाँ पर इजारेदार कहने का मतलब क्या होता है, जिसे आप जमींदार भी कहते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को यहाँ पर छोड़ रहा हूँ, इस क्वेश्चन का आप मुझे जवाब कमेंट करके जरूर देंगे। इस क्वेश्चन का नाम है कि भारत में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको मैं पूछ रहा हूं, आप इसको बताएंगे कि भारत में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसने लागू करी थी, वो कौन सा गवर्नर था जिसने स्थायी बंदोबस्त प्रणाली लागू करी थी, किस सन में लागू करी थी। तो ये क्वेश्चन आप मुझे बताएंगे, नहीं आएगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, देखो तीन फ्रंट पे चल रहा है। एक तरफ आपके राजा चल रहे हैं जिन्हें आपसे क्या करना है, टैक्स वसूल करना है। दूसरी तरफ बीच के जमींदार हो गए, तीसरी तरफ किसान के हो गए। तो इजारेदारी प्रथा में क्या है, देखिए तीन कड़ियां हैं, एक तरफ राजा है, एक तरफ किसान है और एक तरफ क्या है, जमींदार है। किसानों से टैक्स उगाएगा कौन, जमींदार उगाएगा, और उसके बाद किसे दे देगा वो टैक्स, राजा को दे देगा, ठीक है। तो I hope so ओ, ये हो गया है। खैर जो सवाल मैं आपसे पूछ रहा था, ये क्वेश्चन का आंसर यहीं पे मिल गया है। मुझे नहीं पता था कि मैंने इस पीडीएफ में इस क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ है। तो जमींदारी प्रथा का जो जमींदार वर्ग का गठन तो किया मुर्शिद कुली खान ने, लेकिन आधुनिक भारत में जो स्थायी बंदोबस्त लेकर के आया 1793, याद कर लो, लॉर्ड कार्नवालिस, क्या नाम है इसका, लॉर्ड कार्नवालिस, नाम याद रख लो। 1793 लॉर्ड कार्नवालिस ने भारत में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली की क्या करी, शुरुआत करी। हालांकि मैंने कहा था कमेंट में बताना, लेकिन कमेंट से पहले ही क्या हो गया, आप लोगों को उत्तर मिल गया है। आगे बढ़ते हैं, फिर मुर्शिद कुली खान साहब अल्लाह मियाँ को प्यारे हो गए। उनके बाद देखिए मुर्शिद कुली खान साहब के वंशज एक तो आए सुजाउद्दीन, फिर आए सरफराज खान, ये भी आपको याद रखना है, अलीवर्दी खान, ठीक है। तो ये तीन है। इसके बाद आए होंगे siraj ud daula, ठीक है। तो ये कई बार ऐसा आता है कि मुर्शिद कुली खान से siraj ud daula तक बंगाल के राजाओं का सही क्रम क्या होगा, तो ये क्वेश्चन टिपिकल हो जाएगा फिर आपके लिए, तो आपको इसको अभी से सेट कर लेना है, ठीक है। जो जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ उसको कॉपी पे आप नोट डाउन करते जाएंगे एकदम से, ठीक है, कोताही बिल्कुल नहीं बरतेंगे। इसके बाद अब क्या हुआ देखिए, धीरे धीरे जब अलीवर्दी खां गद्दी पर बैठा था तो उस समय तक बंगाल बहुत अमीर बन चुका था और अंग्रेज फ्रांसीसी यहाँ पर आकर के क्या करने लगे थे, समृद्धि के कारण जगह जगह आकर के अपनी हम कहें कि व्यापारिक बस्तियां जगह जगह क्या करने लगे थे, बसाने लगे थे। और सबसे इंपॉर्टेंट बंदरगाह कौन सा था, ये देखिए हुगली। ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिए कि प्राचीन समय में बंगाल का सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह कौन हुआ करता था, तो ये क्या था, हुगली बंदरगाह। ये आपको पूरा हंड्रेड परसेंट आना चाहिए, कभी भी आ सकता है, ठीक है। इसके बाद जो अलीवर्दी खान साहब थे, बंगाल के सबसे लास्ट ऐसे शासक साबित हुए जो अंग्रेजों के साथ मतलब सीना तान के जिन्होंने रूल किया, यानी बंगाल के सबसे आखिरी पावरफुल शासक कौन से थे। ये क्वेश्चन सामने आता है कि विच वाज द लास्ट, जो अंतिम पावरफुल शासक थे बंगाल के वो कौन थे, तो उनका नाम क्या था, अलीवर्दी खान साहब, ठीक है। इसके बाद अलीवर्दी खान के बाद आए अलीवर्दी खान के पोते जो इंपॉर्टेंट है, उनके उत्तराधिकारी बने, इनका नाम था siraj ud daula. कौन थे siraj ud daula? जो प्लासी के युद्ध में परास्त हो गए थे, जिनकी मौत हो गई थी, वो अलीवर्दी खान साहब के क्या थे, पोते थे। तो siraj ud daula गद्दी पर कब बैठे, ये सवाल भी है, 1756। और प्लासी का युद्ध इन्हीं के समय में हुआ था, ठीक है। प्लासी के युद्ध की आप लोग डेट मुझे बताएंगे, परसों किसी ने नहीं बताई थी, आज आप मुझे सर्च करके डेट बताइएगा कि प्लासी का युद्ध किस डेट को हुआ था। अब प्लासी के युद्ध की क्या पृष्ठभूमि थी, क्यों प्लासी का युद्ध हुआ था, थोड़ा इसको भी अंडरस्टैंड और लर्न करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। देखिए, गद्दी के लिए लड़ाई होती रहती है, ये बात तो सबको पता है, और भारत के इतिहास में लगातार ऐसा होता रहा था कि गद्दी के लिए लगातार संघर्ष हो रहे थे, और प्लासी के युद्ध के कारण भी कुछ यही थे। देखिए, शौकत जंग जो कि siraj ud daula के तीन प्रतिद्वंदी थे, जो चाहता था वो गद्दी पर बैठे। पहला था शौकत जंग, जो चाहता था मैं राजा बनूं, siraj ud daula का चचेरा भाई था, siraj ud daula ने इसे मार दिया। घसीटी बेगम थी एक, घसीटी बेगम, आ सकता है सवाल घसीटी बेगम कौन थी या siraj ud daula की मौसी कौन थी। घ-, घसीटी बेगम ये भी चाहती थी कि भाई इसका भी कुछ ना कुछ हो जाए, क्वीन बन जाए ये भी रजिया सुल्तान की तरह, इसे भी जेल में बंद कर दिया गया। और मीर जाफर जो कि चाहता था कि राजा बने, पहले ये क्या हुआ करता था, siraj ud daula का सेनापति हुआ करता था, इसको हटा करके मीर मदान जो था उसे सेनापति का पद दे दिया गया था। अब ये शौकत जंग, घसीटी बेगम और जो मीर जाफर थे, ये तीनों लोग मिल गए। इनने क्या कहा कि भैया शौकत जंग शौकत जंग साहब, घसीटी बेगम साहब और मीर जाफर साहब, इनको कहता हूं मैं एसजीएम। तो एसजीएम तीनों एक साथ मिल गए। इनने कहा दुश्मन का दुश्मन क्या होता है, दुश्मन का दुश्मन तो दोस्त होता है। और तीनों जाकर के किससे मिल बैठे, अंग्रेजों से जाके मिल बैठे। और कहीं ना कहीं अंग्रेजों के साथ जब इसका युद्ध होगा अभी आने वाले समय में आप देखेंगे तो क्या होगा, ये उसका साथ देंगे। खैर, siraj ud daula का अंग्रेजों के साथ तीन मुद्दों पर बहुत मतभेद था। siraj ud daula और अंग्रेजों के बीच भी आपस में टसल चल रहा था, लड़ाई चल रही थी। और ये तीन प्रमुख मुद्दे जो थे, सबसे पहला, अंग्रेजों द्वारा बंगाल का जो नवाब था, षड्यंत्र करने वालों को बढ़ावा दे, दे रहे थे अंग्रेज। मतलब क्या कह रहा है कि जो अंग्रेज थे, जो बंगाल के नवाब के खिलाफ लोग थे, उनको बढ़ावा देते थे, उनको सहयोग देते थे। siraj ud daula को ये नहीं पसंद था। दूसरा, siraj ud daula से बगैर पूछे फोर्ट विलियम, जो कलकत्ता की व्यापारिक बस्ती थी, उसकी किलेबंदी अंग्रेजों ने कर दी, फोर्ट विलियम की किलेबंदी कर दी। और तीसरा, 1717 में जो मुगल शासक फर्रुख सियर थे, उसने अंग्रेजों को एक सीमा शुल्क मुक्त व्यापार का अधिकार पत्र, ये सवाल आता है देखो कि सीमा शुल्क मुक्त व्यापार का अधिकार पत्र किसने अंग्रेजों को दिया और इसका नाम क्या था, गौर से देख लो, किसने दिया, मुगल राजा फर्रुख सियर ने, और इसका नाम क्या था, दस्तक। तो दस्तक जो दिया गया था, इसका क्या किया गया, दुरुपयोग किया गया, जिससे क्या दिक्कत हो रही थी, दिक्कत ये हो रही थी कि जो नवाब था उसको भारी नुकसान हो रहा था, ग्रेट लॉस हो रहा था। तो ऐसे में अंग्रेजों ने युद्ध करने की ठान ली और सिराज के खिलाफ सबसे जो इम्पोर्टेंट उसका मोहरा बना अंग्रेजों का, उसका नाम क्या था, मीर जाफर, जिसे कहा गया कि भाई अगर siraj ud daula समाप्त हो जाएगा, इसकी मृत्यु हो जाएगी, तो बंगाल का राजा हम किसको बना देंगे, आपको बना देंगे। ठीक है, तो कुल मिला के ये बात बनी और अंग्रेजों ने गुप्त संधि करी और सिराज को इसने धोखा दे दिया। और उपरोक्त कारणों के आधार पर सिराज ने, क्योंकि मीर जाफर वगैरह ये सब अंग्रेज उसके खिलाफ लगातार षड्यंत्र कर रहे थे, और siraj ud daula को जब पता चला कि भैया ये तो मेरे खिलाफ क्या कर रहे हैं, षड्यंत्र कर रहे हैं, तो इस षड्यंत्र का प्रतिकार करने के लिए, इनको सबक सिखाने के लिए सिराज ने कलकत्ता पर क्या कर दिया, अटैक कर दिया। और अटैक की तारीख देखिए 20 जून 1756 को, कहां पर, फोर्ट विलियम पर जनाब siraj ud daula अटैक कर देते हैं और फोर्ट विलियम को क्या कर देते हैं, कब्जा कर देते हैं, कैप्चराइजेशन कर देते हैं। इसके बाद एक बहुत ही ऐतिहासिक घटना है और इस क्वेश्चन को आप सुपर से भी ऊपर वाला इंपॉर्टेंट मान के चलिए, क्योंकि ये घटना थी काल कोठरी की घटना, बार-बार पेपरों में भी आता है, ब्लैक होल ट्रेजेडी इसे कहते हैं। ये कब हुई थी, 20-21 जून की रात हुई थी 1756 को। कम से कम ये डेट आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
तो फोर्ट विलियम पर जब siraj ud daula जनाब ने आक्रमण किया तो वहां पर सिराज ने 446 कैदी थे जिनको क्या बना लिया, बंदी बना लिया। इसमें कुछ स्त्रियां भी थी, कुछ बच्चे भी थे, और उनको बंदी बना करके क्या करा, एक कमरे में बंद कर दिया जो बहुत ही घुटन भरा कमरा था। यानी छोटे से कमरे में इसने इतने सारे लोगों को ठूस दिया तो सफोकेशन से, दम घुटने से बहुत ज़्यादा लोग मर गए। और इसी घटना को आधुनिक भारत के इतिहास में काल कोठरी की घटना कहा जाता है। तो फिर इसके बाद अंग्रेजों को इस बात का बुरा लगा कि भैया siraj ud daula से हार गए, तो मद्रास से रॉबर्ट क्लाइव को बुलाया गया कि भैया आओ और siraj ud daula को सबक सिखाओ। siraj ud daula पे आप क्या करना पड़ेगा, अटैक करना पड़ेगा, हम लोगों को siraj ud daula पे आक्रमण करना पड़ेगा। और siraj ud daula ने कहीं ना कहीं इनका जवाब देने की कोशिश करी, लेकिन जब क्लाइव ने कलकत्ता पे आक्रमण किया तो उस जो फोर्ट siraj ud daula ने उनसे छीना था उसे रिकैप्चर कर लिया। और 9 फरवरी अट्ठा सत्रह सौ सत्तावन को एक संधि हुई कि एक दूसरे के ऊपर आक्रमण नहीं करेंगे। ये इंपोर्टेंट संधि है और इंपोर्टेंट डेट है, इसका नाम है अलीनगर की ट्रीटी या अलीनगर की संधि की बात है, ठीक है। इसके बाद क्लाइव ने बंगाल की गद्दी पर एक कठपुतली शासक, क्योंकि siraj ud daula अंग्रेजों के लिहाज से बड़ा खतरनाक हो चला था, तो इन्होंने एक, एक, एक साजिश बनाई, एक षड्यंत्र बनाया और एक षड्यंत्र के तहत कहीं ना कहीं siraj ud daula को गद्दी से हटाने की कोशिश की और कुछ गद्दारों को चुना, जैसे मीर जाफर जो siraj ud daula का पूर्व सेनापति था, उससे कहा हमारे साथ हो जाओ। एक राय दुर्लभ था जो सिराज से दुखी था और बंगाल का दीवान हुआ करता था, उसे अंग्रेजों ने अपनी तरफ मिलाया। और एक जगत सेठ था, ये भी siraj ud daula से दुखी था, ये बंगाल का व्यापारी था, इसे भी अपनी ओर कहीं ना कहीं मिलाया। तो एक गुप्त समझौता हुआ और दिखाने के लिए एक युद्ध लड़ा गया, जिस युद्ध को कहते हैं प्लासी का युद्ध। 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को ये प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। अब ये सवाल आता है कि प्लासी का युद्ध किस जिले में बंगाल के लड़ा गया, तो ये नदिया जिला है। प्लासी किस नदी के किनारे है, ये सवाल पूछा जाता है, तो प्लासी है भागीरथी नदी के किनारे, ठीक है। तो ये युद्ध हुआ और siraj ud daula और सेना के बीच जब ये युद्ध हुआ तो कहीं ना कहीं siraj ud daula को पता था क्योंकि siraj ud daula इसमें एक तरफ अकेले पड़ गया था, एक तरफ मीर जाफर, मार लतीफ़ और राय दुर्लभ थे, दूसरी तरफ क्लाइव की सेना थी। और आपको पता है जो siraj ud daula की तरफ से ये लोग लड़ रहे थे, siraj ud daula के साथ तो इन्होंने पहले से ही गद्दारी करी ही हुई थी, तो siraj ud daula इस युद्ध में इसकी मृत्यु हो गई, siraj ud daula को मार दिया गया और siraj ud daula की जगह पे इन्होंने सरेंडर कर दिया और कुछ ही घंटों में युद्ध समाप्त हो गया और कहा जाता है कि siraj ud daula की ओर से एक भी बगैर गोला दागे ये युद्ध समाप्त हो गया। और प्लासी का युद्ध एक सौदा था जिसमें मीर जाफर और बंगाल के धनी लोगों ने नवाब के, नवाब को अंग्रेजों के हाथों बेच दिया था। ये के एम पाणिक्कर एक हिस्टोरियन है, उन्होंने स्टेटमेंट दिया हुआ है। तो इस तरीके से प्लासी के युद्ध में siraj ud daula की मौत हो गई। और siraj ud daula की मौत के बाद कहीं ना कहीं क्या हुआ कि यहाँ पर आप लोगों को बंगाल में अंग्रेजों का कब्जा दिखेगा अप्रत्यक्ष रूप से। अब आगे क्या होता है, बक्सर के युद्ध तक बात कैसे पहुंचती है और कैसे बंगाल से बढ़ते हुए अंग्रेज पूरे भारत पे कब्जा कर लेते हैं, इस अगले आने वाले वीडियो में हम इसे देखेंगे। और ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस आप पेड माध्यम में दे सकते हैं। ये तो खैर डेमो वीडियो है, सबको दिख रहा होगा, लेकिन पेड वीडियो एक्सक्लूसिवली हमारे whtapp ग्रुप पे आएंगे, तो आप जल्दी से उसे ज्वाइन करके लिंक कीजिए, पेमेंट कीजिए और अपनी सीट सिक्योर कीजिए और अपने पुलिस में जाने का सपना, सिंघम बनने का सपना और दबंग बनने का सपना साकार कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार। This was Vinod Chandra Tiwari were teaching you Indian history. Thank you so much.